Hey guys, don't forget to click on the subscribe button and click on this bell button to get all updates about e-commerce, startups, news, reviews, unboxing and everything about online shopping. और वहां पर लिखेंगे best e-commerce platform, तो आपको पहले ही यहां पर options में दिखेगा Shopify, according to INC यहां पर आप देखेंगे पहला ही नाम Shopify का आता है, क्योंकि Shopify के जो features है, plugins हैं वो काफी advanced है और यह company जो है काफी time से e-commerce platform develop कर रही है और साथ-साथ दूसरे additional features भी आपको provide करती है, तो additional features मे क्या-क्या है, उसके बारे में मैं आपको यह वीडियो में पहले बताऊंगा, यह Shopify की पूरी series बनेगी, करीबन 4-5 वीडियो या maybe उससे जादा, ताकि आप लोगों को idea है कि हर एक feature उसका कैसे use करना है, तो हर एक feature मैं इसका use करूंगा, मैं भी इसमें register कर रहा हूं, मैं भी इसका paid platform है, वो खरीद रहा हूं, क्योंकि मैं भी एक अच्छी website develop करना चाहता हूं अपने लिए, अपने dropship service के लिए, और वो मैं यहां से ही बना रहा हूं, तो इसके जो paid membership plans है, कितने के हैं, वो भी मैं आपको समझाऊंगा, और क्या-क्या features उसके अंदर आते हैं, वो भी मैं आपको बता दूँगा, तो उससे पहले मैं आपको उसके जो basic features है available, उसके बार में मैं बता देता हूं, तो जैसे ही आप Shopify साइट में जाएंगे, तो यहां पे ways to sell का option दिखेगा, जिस पे आपको काफी सारे options दिखेंगे, पहला option जो है, वो online store का है, जिसका मतलब यह है कि आप अपना खुद का e-commerce platform यहां पे ready कर सकते हैं, और e-commerce platform ready करने के लिए आपको सबसे अच्छा चाहिए होता है एक theme, एक design, जो यहां पे आपको हर एक तरह की designs मिलेंगी, paid भी मिलेंगी, और free भी मिलेंगी, obviously जो free में होंगी, उसके features थोड़े से limited होंगे, और जो paid होग इसके बारे में यह है कि यह drag and drop model है, मतलब आप drag and drop करके अपनी designs और modules select कर सकते हैं और उस पे work कर सकते हैं, optimization भी काफी अच्छा है, SEO features, SEO tools भी काफी अच्छे हैं, dashboard भी काफी अच्छा है, प्लस इसका application भी available है, जो आप play store से download कर सकते हैं और उससे भी आप अपना business चेक कर सक सकते हैं, हर एक information वहाँ से आप check कर सकते हैं, overall देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है कितने businesses और कितने active users हैं, तो सारी basic information आपको या फिर features के बारे में आपको यहाँ पर पता चल जाएगा कि क्या-क्या platforms, क्या-क्या services यह provide करते हैं, प्लस Shopify से आपको point of sale का option भी मिलेगा, अग किसी भी site पे directly embed कर सकते हैं, share कर सकते हैं, वो काफी अच्छी feature दी गए, क्योंकि यह embedding और sharing का जो option होता है, वो आपके products की SEO को build करने के लिए काफी useful होता है, तो यह tool भी provide किया गया यहाँ पे, प्लस इसका अच्छा एक दूसरा feature यह है कि यह Facebook shop के साथ connected है, मतलब अगर products यहाँ पे add करेंगे, वो directly Facebook का जो shop है आपका वहाँ पर भी display हो जाएगा, और Facebook के अंदर आप share करेंगे product तो करोडों लोगों के पास यह information जाएगी, जहां से आप additional sales निकाल सकता है, तो यह पूरी तरह से integrated है Facebook के साथ, जिसकी वज़से आपके sales में बढ़ोतरी आ सकती है, but obviously सब कुछ at the end depend करता है कि products कौन से है, price कैसी है, listing कैसी है, तो वहाँ पर भी आपको ध्यान रखना पड़ेगा, ऐसा नहीं कि Shopify आपने ले लिया तो business अपने आप चलने लगेगा, products, price और listing के उपर काफी कुछ depend रहता है, Shopify यह भी ध्यान रखता है कि आप कितने easily customers के साथ connect ह रहते हैं, by mail तो होई सकता है, messages भी हो सकता है, और Facebook Messenger के थूँ भी आप अपने customers के साथ constant touch में रह सकते हैं, और information जो है, pass on कर सकते हैं, वो भी आपके साथ interact कर सकते हैं, Facebook Messenger के थूँ तो easy हो जाता है आपके लिए भी मेसेंजर से customers के साथ interact करना, और customers के जो orders होते हैं या inquiries होत नहीं पड़ेगी initially आपको जो basic उसके features हैं वो ही use करने और अगर मैं pricing की बात करूँ यहाँ पे तो Shopify समझता है कि ज़्यादा पैसे लेने का कोई मतलब नहीं है $29 monthly fee से उनकी और $29 में almost वो सब चीज प्रोवाइड कर रहा है यहाँ पे एक चीज का आपको ध्यान रखना है कि जो transaction fee है वो $29 के package में 2% है $79 के में 1% है और $299 के में 0.5% है लेकिन कुछ features ऐसे हैं यहाँ पे जैसे कि gift card option, professional reports, advanced report builder, third party calculated shipping rates तो यह चार feature ऐसे हैं जो आपको basic Shopify plan में नहीं मिलेंगे तो plan wise देखने जाए तो काफी reasonable price है यहाँ पे अब $29 के package में आपको 2 accounts मिलते हैं आप खुद यूज करते हैं और किसी एक staff को भी अपना access देना चाते हैं, additional access देना चाते हैं तो वो भी दे पाएंगे $79 के package में 5 access दे पाएंगे, $29 के package में आप 15 staff members को आप share कर सकते हैं account details और उनको access अलग-अलग तरीके के दे सकते हैं overall अगर आप देखने जाएंगे features $29 के package में तो manual order creation, discount codes, website and blog, abundant card recovery, SSL certificate ये सारी चीज़े बहुत important है जो available है जैसे जैसे आपका business grow करता है आप ऐसे package बढ़ा सकते हैं क्योंकि overall 1% का यहाँ पे difference आ रहा है instead of 2, 0.5% का लेंगे तो काफी better आपके लिए होगा क्योंकि उसमें आपको काफी सारी चीज़े unlimited मिलती हैं अब दूसरे वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि यहाँ पे products को कैसे add करना है, store कैसे create करना है, क्या-क्या information आपको products में डालनी पड़ेगी, ठीक है customers, यह सारे options जो आपको left side में दिख रहे हैं, यह सारे options मैं आपको explain करूँगा step by step तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बता देना चाता हूँ कि यह अगर आप opt करना चाते हैं, तो इसको आप purchase कर सकते हैं, मैं हर रोज एक वीडियो इसका upload करने वाला हूँ हर एक features के साथ, ताकि आप लोग उस पे थोड़ा practice भी कर सकें चाहें तो, और थोड़ा research भी कर क्योंकि बहुत सारी information देने से confusion create हो जाता है, तो step by step, one by one जाना बहतर रहेगा, अगर आपको Shopify का plan interesting लग रहा है, तो description में मैंने link provide कर रखी है, आप वहाँ से भी register कर सकते हैं, और register करने के बाद आप अपना जो package है, उसको use कर सकते हैं, products को डाल सकते हैं, testing कर सकते हैं, हलाकि मैं हर एक features उसके individually explain करूंगा, आपको उससे ज़्यादा जानकारी इस हपते में पूरी तरह से मिल जाएगी, I hope कि ये video आपको पसंद आया होगा, like, share, subscribe करना मत भूलेगा, और bell बटन को बजाना मत भूलेगा, क्योंकि ऐसे important videos आएंगे और चले जाएंगे, आपको पता नह ही चलेगा, so that's it, thank you guys, take care, God bless you all, bye bye. झाल